हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में दोस्तों हम लोग बात करेंगे, धरने के लेटेस्ट अपडेट क्या है, साथ ही साथ TGT PGT एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट है और UP Board और CBSE Board के रिजल्ट के किस दिन आने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको सारी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आपके पढ़ाई में आते हैं डाउट तो डाउटनट के साथ करिए इसे आउट। बस आपको क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है, क्रॉप करना है और आपको तुरंत उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। चाहे आपका subject फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ हो, बायो हो, या फिर आप CBSE Board, UP, Bihar, Maharashtra या किसी भी स्टेट से पढ़ने वाले हों, सबका सोल्यूशन यहाँ पर मिलेगा। यहाँ तक कि क्लास छठवीं से बारहवीं तक की आप तैयारी पूरी कर सकते हैं, IIT JEE Mains advance NEET level तक की। इसी के साथ साथ Class 6 to 12th के लिए इंडिया के टॉप टीचर्स आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में। तो इस कोर्स का हिस्सा बनिए, Doubtnut App अभी कभी इंस्टॉल कर लीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए चल रहे धरने की। लखनऊ में दोस्तों लगातार 22 जून से ही NCERT पर छात्र धरना दे रहे हैं। छात्रों की बस एक छोटी सी मांग है, प्राथमिक में जितने भी पद रिक्त हैं उन पदों को जल्द से जल्द भरा जाए और संतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग ये लगातार छात्र कर रहे हैं। और इसी के संबंध में छात्रों ने कल बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री जी के आवास का भी घेराव किया। छात्रों के साथ पुलिस वालों ने बदतमीजी भी की, गाली गलौज भी हुआ, छात्रों को गिरफ्तार भी किया गया, लेकिन फिर बाद में इन्हें छोड़ दिया गया। छात्र डटे हुए हैं कि वो डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी जी से मिलकर ही घर जाएंगे। इसी बीच पुलिस वालों की बदतमीजी भी देखने को मिली। आप यहां पर देख सकते हैं, खबर न्यूज़पेपर में भी आई हुई है कि ये है यूपी पुलिस, बेरोजगारों से बोले इंस्पेक्टर, क्या बोले आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे पढ़ नहीं सकता हूँ। और ये हालात हैं उत्तर प्रदेश में बेरोज़गारों का। धरना अभी भी चल रहा है और आगे जैसे ही कोई अपडेट हमें मिलती है आपको इसकी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। फ़िलहाल मांग यही है कि किसी तरीके से शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात हो जाए और छात्र अपनी मांगों को सीधे सीधे शिक्षा मंत्री जी के सामने रखें। बहुत सारे लोगों का सपोर्ट भी इस धरना में मिल रहा है। विपक्षी पार्टियां तो सपोर्ट कर ही रही हैं। Retired IAS officer Surya Pratap Singh ji ने भी कई सारे ट्वीट किए और इन छात्रों का सपोर्ट किया। और सूर्य प्रताप सिंह जी जो कि रिटायर्ड डीएम हैं, ये धरना स्थल पर भी पहुंचे और छात्रों की इन्होंने हौसला अफजाई भी किया। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, जैसे ही कोई आगे अपडेट मिलती है आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा। अगर आपके कोई सवाल हो प्राथमिक शिक्षक भर्ती से संबंधित तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और धरना सिर्फ प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए ही नहीं हो रहा है, हर जगह हालात ऐसे ही हैं। कहीं पेट लास्ट डेट बढ़ाने को लेकर धरना चल रहा है, कहीं पर नियुक्ति को लेकर धरना चल रहा है, कहीं पर भर्ती निकलवाने के लिए धरना चल रहा है। एलटी ग्रेड के चयनित अभ्यर्थी धरने पर बैठे हुए हैं, नियुक्ति के लिए अनशन पर बैठे हैं। लोक सेवा आयोग में एलटी ग्रेड हिंदी का मामला है, अर्हता तिथि का विवाद है, फाइल अटकी पड़ी हुई है। छात्र परीक्षा पास करके इंतजार कर रहे हैं कि कब इनको ज्वाइनिंग मिलेगी।
और आप यहाँ पर ये चीज़ देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं TGT PGT परीक्षा 2021 के बारे में। बहुत सारे छात्र सवाल पूछ रहे हैं कि एडमिट कार्ड कब तक आएगा, तो जुलाई के लास्ट तक दोस्तों एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा TGT और पीजीटी दोनों का। अगस्त में ही दोनों परीक्षाएं तय समय पर होने जा रही हैं। विषयवार परीक्षा तिथि के बारे में बात करें दोस्तों तो ये आपको एडमिट कार्ड के साथ ही पता चलेगा, तो बिल्कुल भी परेशान ना हो। दो ही दिनों में आपकी परीक्षा होनी है, चाहे वो TGT का हो या पीजीटी का हो। और इस तरह से पेपर का शेड्यूल किया जाएगा कि अगर आपने एक से अधिक विषय के लिए आवेदन किया होगा, जैसे मैथ और साइंस से, तो आप दोनों विषयों के लिए परीक्षा दे पाएंगे। बाकी अगर आपने दो से अधिक विषयों के लिए आवेदन किया होगा तो आप इस कंडीशन पे भी आप मैक्सिमम दो ही पेपर दे सकते हैं, चूँकि दो ही दिन ये परीक्षा होने जा रही है। एग्ज़ाम सेंटर को लेकर भी काफ़ी बवाल मचा हुआ है। सभी 75 ज़िलों में सेंटर चयन बोर्ड ने बना दिया है। छात्रों की मांग ये है कि कम से कम ऐसे विद्यालयों को सेंटर कतई ना बनाया जाए जहां पर तदर्थ शिक्षक कार्यरत हैं। पहले तो छात्रों की मांग थी कि सिर्फ और सिर्फ मंडल मुख्यालयों पर ही परीक्षा केंद्र बनाया जाए, लेकिन चयन बोर्ड ने इस बात को नहीं माना। अब छात्रों की ये मांग है कि कम से कम आप उन विद्यालयों स्कूलों को सेंटर ना बनाएं जहां पर तदर्थ शिक्षक कार्यरत हैं, नहीं तो भारी गड़बड़ी होगी इस परीक्षा में। अब देखना होगा दोस्तों चयन बोर्ड इस पर क्या फैसला लेता है। आप क्या चाहते हैं, आप भी अपनी राय लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। अब बात करते हैं UP Board की। UP Board का शैक्षिक कैलेंडर जारी हो गया है 2021 और 22 सेशन का। फरवरी में प्री बोर्ड होगा, मार्च में बोर्ड एग्जाम होगा 2022 में। बात करें 2021 का रिजल्ट UP Board का कब तक आएगा, तो दोस्तों जुलाई में ही रिजल्ट आपका आ जाएगा। UP Board हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का रिजल्ट इसी माह के अंत तक आ जाएगा। UP Board में रिजल्ट घोषित करने को लेकर तेजी से कार्रवाई चल रही है। उप मुख्यमंत्री ने बताया कि 31 जुलाई तक रिजल्ट आपका आ जाएगा। हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में इस बार छप्पन लाख छात्र रजिस्टर्ड हैं। तो परिणाम तैयार करने में लगा हुआ है UP Board और स्कूलों से साधा जा रहा है संपर्क। जैसे ही रिजल्ट आपका तैयार होता है रिजल्ट घोषित हो जाएगा और इसी महीने आपका रिजल्ट आएगा। चलिए बात कर लेते हैं CBSE Board की। CBSE Board के रिजल्ट बताया बताया गया था कि 10 जुलाई के आसपास आ जाएगा, फिर 15 जुलाई बताया गया, लेकिन दोस्तों अभी CBSE Board Result में डिले होने वाला है। इस सप्ताह अभी नहीं आएगा CBSE Board 10वीं का रिजल्ट, अभी आपको और इंतजार करना पड़ेगा। 20 जुलाई के बाद ही CBSE Board के रिजल्ट आने की संभावना है। तो बहुत सारे छात्र इंतजार कर रहे थे अपने रिजल्ट का, अब आपका जो इंतज़ार है वो थोड़ा सा और बढ़ने वाला है। बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस बार का जो आपका रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतर होगा। पहली बार ऐसा होगा जब UP Board या CBSE Board में कोई भी छात्र फेल नहीं होगा, 100% रिजल्ट बनेगा और सभी छात्रों को अगले क्लास में प्रमोट कर दिया जाएगा। बाकी जिनका रिकॉर्ड अच्छा होगा नाइन टेंथ का प्री बोर्ड वगैरह का, उनको बहुत ही बेहतर इस बार नंबर मिलने वाला है। ये थी दोस्तों आज की तीन महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thanks for watching.